नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र कादम्बरी कथामुख की इस कक्षा में आप लोगों का स्वागत करता हूं। अभी तक हम लोगों ने जाबाली आश्रम के वर्णन के पांच भाग पढ़ लिए हैं। अब हम लोग छठा भाग पढ़ेंगे, ठीक है। असुरारिमिव प्रकटित नरहरि वराह रूपम सांख्यमिव कपिलाधिष्ठितम मधुरोपवनमिव बलावलीढ़ दर्पित धेनुकम, ठीक है। इसको हम लोग देखेंगे यहाँ से। तो असुरारिमिव, असुरारी की तरह, एक मिनट, असुरारिम इव अर्थात असुरारी की तरह, ठीक है। असुरों के अरि कौन है? भगवान विष्णु। असुर, असुर यानी कि राक्षस, और राक्षसों के अरि यानी शत्रु कौन है? भगवान विष्णु। उनकी तरह, इव माने की तरह, उनकी तरह है। असुरारी में वह असुरारी यानी असुरों के, राक्षसों के अरि यानी शत्रु भगवान विष्णु, उनकी तरह कौन है? जाबाली का आश्रम है, ठीक है। तो कैसे है इस चीज को देख लेते हैं कि प्रकटित नरहरि वराह रूपम, आश्रम ने और भगवान विष्णु में कुछ समानताएं हैं, ठीक है। तो भगवान ने क्या किया और माने आश्रम में क्या है, इन ये समानताएं हैं, वो इस पंक्ति से इन्होंने श्लेष के द्वारा कह दिया है। अर्थ भिन्न भिन्न हो जाएगा दोनों पक्षों में। तो देख लेते हैं, जैसे प्रकटित माने प्रकट किया है, प्रकटित माने प्रकट किया है, प्रकट किया यानी प्रकाशित किया। क्या किया? प्रकाशित किया है। नरहरि, नरहरि का मतलब क्या होता है? न, नर माने मनुष्य और हरि कहते हैं सिंह को, तो इसको हम लोग नरसिंह से समझ सकते हैं, ठीक है। नरसिंहावतार भगवान ने लिया है ना, भगवान विष्णु ने। नरहरि, नर माने मनुष्य, हरि माने सिंह का जो मिला हुआ अवतार क्या है? नरसिंहावतार, उसको भगवान ने लिया। और वराह, वराह यानी कि शूकर का अवतार लिया। समझ में आया कि नहीं? तो नृसिंह और वराह शूकर के रूप को, स्वरूप को प्रकटित मने प्रकट किया, प्रकाशित किया किसने? भगवान विष्णु ने। ठीक है, प्रकटित मने प्रकट किया, प्रकाशित किया किसको? नृसिंह को। नरहरि यानी नृसिंह और वराह यानी सूकर के रूप को, स्वरूप को प्रकट किया है भगवान विष्णु ने। और आश्रम ने क्या किया है भाई? तो प्रकटित नरहरि वराह रूपम, ठीक है, प्रकटित नर हरि वराह रूपम, जहां पर प्रकटित माने प्रकट हो रहे हैं, प्रकट हो रहे हैं कौन? नर, नर माने मनुष्य, मानव, हरि, हरि यानी कि सिंह, वराह सूकर, रूप, रूप माने होता है हिरन, जहां ऐसा कौन है? ऐसा आश्रम है, क्योंकि आश्रम में ये चीजें आपको मिल जाएंगी। आप आश्रम में मनुष्य भी हैं, आश्रम में हरि यानी सिंह भी हैं, आश्रम में वराह सूकर भी हैं, आश्रम में रूप यानी कि हिरन भी हैं। स्पष्ट हो गया कि नहीं? प्रकटित यानी प्रकट, प्रकट हो रहे हैं, चमक रहे हैं, दिख रहे हैं, दिख रहे हैं। नर माने मानव मनुष्य, हरि यानी सिंह, वराह माने सूकर, रूप माने हिरन। जहां पर ऐसा क्या है? ऐसा आश्रम है। स्पष्ट हो गया कि नहीं? और आश्रम कैसा है? तो कहते हैं सांख्यम इव कपिलाधिष्ठितम। आश्रम के ही विशेषण चल रहे हैं, ठीक है। कहते हैं कि सांख्य की तरह, जैसे सांख्य दर्शन जो है वो कपिल मुनि के द्वारा अधिष्ठित है। सांख्य दर्शन कपिल मुनि के द्वारा क्या है? अधिष्ठित है। उसी प्रकार से ये आश्रम भी कपिला के द्वारा अधिष्ठित है। जैसे सांख्य एक क्या है? दर्शन है। वो दर्शन इब माने की तरह, जैसे दर्शन, उस दर्शन की तरह क्या है? आश्रम है। क्यों? क्योंकि दर्शन <clears throat> क्योंकि उस दर्शन को किसके द्वारा दर्शन को प्रणीत किया गया है? तो कपिल, सांख्य शास्त्र के निर्माता आचार्य, तो कपिल, कपिल मुनि, सांख्य शास्त्र के निर्माता आचार्य, उनके द्वारा <clears throat> अधिष्ठित है, मुनि के द्वारा अधिष्ठित यानी आश्रित है। मुनि ने दर्शनों को प्रणयन करने में किस दर्शन का आश्रय लिया मुनि ने? तो सांख्य दर्शन का आश्रय लिया और सांख्य दर्शन को प्रणीत करके अपनी बात उन्होंने कही। तो कपिल मुनि के द्वारा यथा सांख्य दर्शन अधिष्ठित है, तथैव उस दर, सांख्य दर्शन की तरह ही यह आश्रम भी कपिला से अधिष्ठित है। कपिला यानी कि कनक वर्ण की सोने के रंग वाली, सोने के रंग वाली गाय से अधिष्ठित है यानी युक्त है। गाय से अधिष्ठित यानी युक्त है यह आश्रम। समझ में आ गया कि नहीं? ये जो आश्रम है ये क्या है? कपिला सोने के रंग वाली गाय, कपिला गाय, उससे अधिष्ठित यानी आश्रम युक्त है। ठीक है, तो दोनों में घट गया। <clears throat> अब कहते हैं मधुरोपवनमिव बलावलीढ़ दर्पित धेनुकम। तो जो मधुरा का उपवन है उसकी तरह ही है। मधुरा यानी कि मथुरा, मधुरा मतलब क्या है? मथुरा, मथुरा नगरी। मथुरा का जो उपवन था, मथुरा का जो क्या था? उपवन। <clears throat> उपवन मतलब जो मतलब वन हो विशेष, छोटा थोड़ा वन रहे। समझ में आ गया कि नहीं? का जो बाग रहे, ठीक है, उस बाग की तरह, उस बाग की तरह कौन है? आश्रम है। तो जो मथुरा का <clears throat> बाग है, उपवन है, वो कैसा है? तो मथुरा के जो बाग में बल से अवलीढ़ दर्पित, जहां पर बल से, बल से अवलीढ़, बल से युक्त, ठीक है, बल से अवलीढ़ यानी कि <clears throat> युक्त होने के कारण, बल के युक्त माने बल से युक्त होने से जो क्या था? दर्पित था। दर्पित यानी घमंडी, दर्प कहते हैं घमंड को, गर्व को, गर्वित था। बल अवलीढ़ होने के कारण उसके अंदर बल भरा हुआ था, बलवान था, बल से अवलीढ़ यानी युक्त था, तो इसीलिए दर्पित माने घमंडी। कौन घमंडी? <clears throat> धेनुक, धेनुक नाम का दैत्य, जहां, समझ में आया कि नहीं? बल से अवलीढ़ माने युक्त होने कारण जो दर्पित माने घमंडी, धेनुक माने दैत्य, वो दैत्य है जहां, ऐसा कौन है? ऐसा मथुरा का बाग है। इतना समझ में आया कि नहीं? जो <clears throat> क्योंकि मथुरा में भगवान श्री कृष्ण ने धेनुकासुर को मारा था ना, धेनुक नाम का क्या था? एक असुर था, दैत्य था। कहाँ रहता था वो? मथुरा के उपवन बाग में। और वो इसीलिए बता रहे हैं कि बल से अवलीढ़, बल से युक्त, दर्पित माने इसीलिए चूंकि बल से जब अवलीढ़ होगा, युक्त होगा, भरा हुआ होगा, तो फिर दर्पित हो जाएगा, घमंडी हो जाएगा। तो इसीलिए घमंडी है धेनुक दैत्य जहां पर, ऐसा क्या है? मथुरा का बाग है। और उसी की तरह आश्रम भी है। लेकिन आश्रम में क्या है भाई? आश्रम में धेनुक का अर्थ बदल जाएगा। बल से अवलीढ़ माने बल से युक्त, बल से अवलीढ़ माने युक्त, और तो बल से युक्त होंगी तो घमंडी तो हो ही जाएंगी, घमंडी, ठीक है, गर्व हो गया है जिनको। लेकिन ऐसे धेनुक नाम का राक्षस नहीं है आश्रम में। आश्रम में धेनुक यानी कि नई ब्याई गाय। धेनुक किसे कहते हैं? नई ब्याई हुई गाय, भैंस, जो कोई भी हो धेनुक कहा जाता है। तो यहाँ नई ब्याई गाय ले लेना है, नई ब्याई गाय है जहां। समझ आया कि नहीं? <clears throat> आश्रम में ये कैसे घटेगा? <clears throat> बल से अवलीढ़, बल से युक्त होने के होने के कारण <clears throat> दर्पित मने घमंडी, कौन? धेनुक। धेनुक कहते नई ब्याई गाय, तो नई ब्याई गाय है जहां, ऐसा क्या है? ऐसा है आश्रम। समझ में आ गया कि नहीं? देखिए ये जो विशेषण है आश्रम में भी घट गया और यही विशेषण मथुरा के उपवन बाग में भी घट गया। ठीक है, तो बल से अवलीढ़ युक्त होने के कारण दर्पित घमंडी धेनुक दैत्य जहां पर है, और बल से अवलीढ़ युक्त होने के कारण दर्पित घमंडी धेनुक यानी नई ब्याई गायें जहां पर है। ठीक है, ऐसा आश्रम है। और ये जो विशेषण है ये मथुरा के उपवन में घट जाएगा। अब कह रहे हैं कि उदयनमिव आनंदित वत्स कुलम, उदयन की तरह जिसने वत्स के कुल को क्या किया है, अब यहां पर आनंदित किया है। देख लेते हैं उदयन की तरह, जिसे उदयन नाम का क्या था, एक राजा था, राजा था। उदयन नाम का क्या था? राजा था। उस इव माने की तरह, उदयन नाम के राजा की तरह, ठीक है। तो उसने, उदयन नाम के राजा ने क्या किया था? माने सुंदर नीतियों का परिपालन करवा करके और प्रजा का पालन पोषण किया, जिससे प्रजा आनंदित हुई, ठीक है। तो <coughs> तो उदयन राजा ने क्या किया था? जो वत्स देश का अधिपति था, तो उसने वत्स देश की प्रजा को सुंदर नीति मार्ग पर चल करके और उस प्रजा का पालन पोषण किया, जिससे प्रजा में आनंद उत्पन्न हुआ, ठीक है। तो उदयन राजा की तरह आनंदित वत्स कुलम, जिसने वत्स देश की प्रजा को आनंदित किया है। वत्स माने वत्स देश के कुल माने प्रजा को, प्रजाजन को आनंदित किया यानी आनंद दिया। समझ में आए कि नहीं? राजा का आचरण अच्छा रहेगा तो प्रजा में आनंद रहेगा। तो आनंदित यानी आनंद दिया, आनंद दिया वत्स देश के कुल यानी प्रजाजन को। वत्स देश के प्रजाजन को उदयन ने क्या किया था? आनंद दिया था। तो उसी की तरह क्या है, उदयन की तरह ही आश्रम भी है, क्योंकि आश्रम में भी <clears throat> जो वत्स हैं, वत्स यानी बछड़े, बछड़े हैं जो, जो बछड़े हैं उन बछड़ों के कुल यानी समूह, वो समूह जो है आनंदित रहते हैं, आनंदित रहते हैं, आनंद युक्त होते हैं, आनंद युक्त होते हैं। वत्सकुल माने बछड़ों के समूह जहाँ, तो आश्रम में भी जो है आनंदित यानी आनंद युक्त रहते हैं वत्सकुल यानी बछड़ों के समूह जहाँ, क्योंकि आश्रम में भरपूर माने हरी घास उनको मिल जाती है बिना किसी समस्या के, तो इसीलिए जो बछड़े हैं, जो गाय के बच्चे हैं, वो वहाँ पर आनंदित रहते हैं। समझ में आ गया कि नहीं? <clears throat> खाने पीने के लिए वहाँ कोई कमी ना रहने के कारण। और यहाँ पर भी आनंदित है वत्सकुल राजा उदयन के द्वारा। उदयन ने जो है वत्स यानी वत्स देश के कुल यानी प्रजाजनों को आनंदित किया उदयन ने। और यहाँ आश्रम में भी आनंदित है वत्स माने बछड़ों के कुल माने समूह। तो इस तरह से घट जाएगा यहाँ पर। अब कह रहे हैं कि किम पुरुषाधिराज्यम इव, किम पुरुषाधिराज्यमेव मुनिजन गृहीत कलशाभिषिच्यमान द्रुमम। जो किम पुरुष का अधिराज्य है उसके समान है। किम पुरुष कहते हैं किन्नर को। किम पुरुष, पुरुष माने नर होता है, तो किम पुरुष माने किन्नर हो जाता है। ठीक है। <clears throat> तो किम पुरुष यानी किन्नर। किन्नर ये भी क्या है, कुछ विशेष पुरुष थे जिनको किन्नर कहा जाता था। तो किन्नरों का, का जो अधिराज्य यानी राज्य है, उस राज्य की तरह, किन्नरों का जो राज्य है उस राज्य की तरह कौन है? आश्रम है। आश्रम जो है किन्नरों के राज्य की तरह है। क्यों भाई है? तो जो किन्नरों का एक राजा था, द्रुम नाम का क्या था, राजा था। उस द्रुम नाम के राजा को माने राजा बनाया, उसको उसका अभिषेक, राज्याभिषेक किया था मुनियों ने। तो मुनिजन, मुनिजन माने मुनि लोग, <clears throat> मुनिजन यानी कि मुनि लोग, मुनि लोगों ने क्या किया था, द्रुम नाम के राजा, एक किन्नरों का राजा हुआ और उसका राज्याभिषेक किया था मुनि लोगों ने। तो मुनि लोगों के द्वारा गृहीत माने ग्रहण किए गए, मुनि लोगों के द्वारा गृहीत यानी ग्रहण किए गए, ग्रहण किए गए, मुनि लोगों के द्वारा पकड़े गए अथवा ग्रहण किए गए कलश। कलश मतलब होता है घड़ा, घड़ों के द्वारा, मुनि लोगों के द्वारा गृहीत ग्रहण किए गए जो घड़े, उन घड़ों के द्वारा अभिषिच्यमान, अभिषिच्यमान का मतलब है राज्याभिषेक किया गया, क्योंकि अभिषेक मतलब होता है स्नान। तो घड़ों से क्या कराया जाता है, विभिन्न तीर्थों के जल इत्यादि से राजा को स्नान कराया जाता है। तो घड़ों के द्वारा अभिषिच्यमान मतलब राज्याभिषेक कराया गया, किया गया। तो राज्याभिषेक किया गया है।
द्रुम का जहां पर। ठीक है, अब स्पष्ट हो गया होगा आपको कि किमपुरुष माने किन्नर का जो अधिराज्य माने राज्य है, किन्नरों का जो राज्य है, उस राज्य में द्रुम का क्या किया गया है, राज्याभिषेक किया गया है, जहां पर माने किन्नरों के राज्य में। <clears throat> किसके द्वारा? तो मुनि लोगों के द्वारा जो ग्रहण किए गए घड़े हैं उन घड़ों के द्वारा राज्याभिषेक किया गया है द्रुम नाम के राजा का जहां पर। ठीक है, द्रुम यानी द्रुम नाम के राजा का। अब वही मुनिजन यानी मुनि लोगों के द्वारा गृहीत ग्रहण किया गया जो कलश माने घड़ा, उन घड़ों से अभिषेचमान माने अभिषेक किया गया है। विभिन्न तीर्थों के जल से जो है उसको स्नान कराया गया है, नए राज्याभिषेक किया गया है उसका, किसका? द्रुम नाम के राजा का, जहां पर ऐसा है किन्नरों का राज्य। और उसी राज्य की तरह क्या है, आश्रम भी है। क्यों भाई? क्योंकि आश्रम में <clears throat> आश्रम में जो है मुनिजन गृहीत, मुनिजन माने वही मुनि लोगों के द्वारा, आश्रम में मुनिजन यानी कि मुनि लोगों के द्वारा, अर्थ वही है यहाँ पर जो है मुनि लोगों के द्वारा गृहीत माने वही पकड़े या ग्रहण किए गए, कलश माने घड़े, घड़ों से अभिषिच्यमान मतलब, अभिषिच्यमान का मतलब है अभिषेक कराया जा रहा है। अब अभिषेक का मतलब यहाँ स्नान लेंगे, घड़ों से नह लाए जा रहे द्रुम, द्रुम कहते हैं वृक्ष, जो आश्रम के वृक्ष हैं, वृक्ष जहाँ, ऐसा क्या है, ऐसा आश्रम है। अब आश्रम में <clears throat> वृक्ष होते हैं, वृक्षों पर मुनि लोग पानी देते हैं ताकि वो वृक्ष बढ़ जाएं, तो इसलिए द्रुम माने जो वृक्ष हैं वो अभिषिच्यमान नहलाए जा रहे हैं, उनमें पानी दिया जा रहा है, खाद पानी दिया जा रहा है। किसके द्वारा? मुनिजनों के द्वारा, मुनि लोगों के द्वारा। गृहीत माने पकड़े गए, कलश माने घड़ों से, मुनि लोगों के द्वारा गृहीत पकड़े गए कलश घड़ों से अभिषिच्यमान मतलब नहलाए जा रहे हैं। <clears throat> द्रुम माने वृक्ष जहां पर, ऐसा क्या है, ऐसा आश्रम है। ठीक है, अब कहते हैं निदाघ समयावसानमिव प्रत्यासन्न जलप्रपातम। जो निदाघ समय होता है, देखिए निदाघ समय, निदाघ का समय, निदाघ कहते हैं ग्रीष्म काल को।
ग्रीष्म समय माने समय, काल, ग्रीष्म काल, ठीक है। निदाघ यानी गर्मी का, ग्रीष्म का समय यानी काल होता है, ठीक है। तो ग्रीष्म काल का जो जो अवसान है, अवसान मतलब क्या होता है? समाप्ति। समझ में आया कि नहीं? अवसान का मतलब क्या है? समाप्ति। तो इव माने की तरह, जब ग्रीष्म काल की समाप्ति होती है, अवसान होता है, जब ग्रीष्म काल जो है माने खत्म होने वाला होता है, अवसान हो जाता है, उसका समाप्ति होने वाली होती है, तो उस समय पर क्या होता है? तो कहते हैं कि प्रत्यासन्न, प्रत्यासन्न माने समीप आ जाता है, समीप आ जाता है जल का प्रपात माने गिरना। <clears throat> जल, जल कौन सा? बादल का, बादल का जो जल है उस जल का प्रपात मतलब प्र माने अच्छे से पात माने गिरना, जल का गिरना, प्रत्यासन्न माने समीप हो जाता है। समझ आया कि नहीं? कि जब, जब क्या होता है, निदाघ समय का, निदाघ यानी ग्रीष्म के समय का काल का अवसान होता है, समाप्ति होती है, तो माने वर्षा प्रारंभ हो जाती है, तो प्रत्यासन्न यानी समीप आ जाता है जल का प्रपात माने गिरना। प्रत्यासन्नम भवति, प्रत्यासन्न भवति जलस्य प्रपातः, जल का जो प्रपात है, जल का पतन है, गिरना है, ठीक है, वो क्या हो जाता है? समीप में आ जाता है जल का। जल कौन सा? बादल का जल, उसका जल का गिरना क्या है? समीप हो जाता है, समीप में आ जाता है, यानी उस समय जल का गिरना फिर शुरू ही हो जाता है। <clears throat> ऐसे ही, ऐसे ही यहाँ जो आश्रम है वो आश्रम के किनारे, प्रत्यासन्न मतलब किनारे, जल का प्रपात है, ठीक है, किनारे ही, प्रत्यासन्न माने पास में ही, समीप में ही, किनारे ही जल का, जल यानी नदी का जल, उस जल का प्रपात है, प्रपात यानी कि झरना है, जहां ऐसा क्या हुआ, ऐसा जाबालि का आश्रम हुआ। समझ आया कि नहीं आया कि प्रत्यासन्न माने किनारे ही जहां जल का माने नदी जल का प्रपात माने झरना है, ठीक है।
झरना नदी जब ऊपर से नीचे गिरे तो क्या हो जाता है, झरने का रूप धारण कर लेती है नदी। तो वैसे प्रत्यासन्न माने किनारे ही जल का माने नदी के जल का प्रपात माने झरना है, ठीक है। और वो झरना है प्रत्यासन्न माने किनारे ही जल का प्रपात झरना है जहां पर, ऐसा कौन हो गया, ऐसा आश्रम हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं कि प्रत्यासन्न माने किनारे ही जल का प्रपात यानी झरना है, जल का, नदी के जल का झरना जो है किनारे पर ही है, जहां जिस आश्रम के किनारे ही है ऐसा आश्रम। समझ में आया कि नहीं, प्रत्यासन्न जल प्रपातम। <clears throat> तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर आ, मैंने, और यहाँ पाठ भेद भी मिलता है तो वो आप देख सकते हैं। कहीं कहीं केवल आसन्न जल प्रपातम है, मैंने किनारे ही जल का प्रपात है, ठीक है। आसन्न प्रत्यासन्न में कोई विशेष अंतर नहीं है, एक ही अर्थ रहता है। चलिए, तो ये समझ में आ गया कि नहीं, मैंने निदाघ समय का जो अवसान होता है, समाप्ति होती है ग्रीष्मकाल की, उसकी तरह आश्रम है, क्योंकि ग्रीष्मकाल की समाप्ति में भी समीप में ही आ जाता है, हो जाता है जल का प्रपात, जल का गिरना, बादल के जल का गिरना समीप आ जाता है, बादल के जल गिरने वाला होता है। और यहाँ आश्रम में भी प्रत्यासन्न किनारे ही जल का प्रपात है, आसन्न माने भी किनारे ही जल का प्रपात यानी झरना है, ठीक है। <clears throat> तो आश्रम के किनारे है जल का झरना। चलो अब कह रहे हैं जलधर समयमिव वन गहन मध्य सुख सुप्त हरिम। जलधर का जो समय होता है, ठीक है, जलधर का समय होता है, जलधर जल को धारण करने वाला कौन होता है, बादल। बादल का जो समय यानी काल होता है, यानी वर्षा काल। बादल का काल मतलब वर्षा काल। उस वर्षा काल की तरह कौन है, की तरह, वर्षा काल की तरह आश्रम है। <clears throat> क्यों है भाई वर्षा काल की तरह आश्रम? क्योंकि वर्षा काल में, क्योंकि वर्षा काल में वन गहन मध्य सुख सुप्त हरिम, वन, वन यानी कि जल होता है, वन माने क्या होता है, जल। वन माने क्या होता है, जल होता है। और वो जल किसका लेना है, क्षीर सागर का। जो क्षीर सागर का जल है, उस जल के गहन में, गहन यानी कि गड्ढे में, <clears throat> गहन यानी कि जल के गहराई में, गहराई, जल के गहराई, ठीक है, जैसे गड्ढा गहरा होता है ना, तो वैसे गहन का अर्थ लेना है गहरा। तो वन मतलब जल, किसका जल? क्षीर सागर का जल। उस क्षीर सागर का जो जल है, उस जल के गहन यानी गहराई में, गहराई के बीच में, मध्य है, तो गहराई के बीच में, गहराई के बीच में सुख सुप्त हरिम, ठीक है, गहराई के मध्य माने बीच में सुख से, सुप्त, सुप्त यानी कि सोए हैं, हरि, हरि यानी भगवान विष्णु, जब ऐसा क्या है, <clears throat> ऐसा है टाइम, काल। समझ में आया कि नहीं? ये जो जलधर का टाइम होता है, बादलों का काल, वर्षा काल होता है, वह काल ऐसा है जब विष्णु, हरि माने विष्णु, सुप्त माने सोए हैं, सुख माने सुख से, कहाँ पर? वन के जल के गहन माने गहराई के मध्य माने बीच में, जल की गहराइयों के बीच में जाकर के भगवान हरि विष्णु जिस काल में सुख से, सुख माने सुख से, सुप्त माने सो जाते हैं हरि भगवान विष्णु, <clears throat> जिस काल में, ऐसा काल है जलधर काल, वर्षा काल। और उसी की तरह क्या है, आश्रम भी है, क्योंकि आश्रम में भी क्या होता है, समझ आ गया कि नहीं? वन माने जल होता है, किसका जल लेना है यहाँ पर? क्षीर सागर का। तो उसके गहन यानी गहराई के मध्य माने बीच में, जल की गहराइयों के बीच में सुख से सुप्त सोए हैं हरि भगवान विष्णु। जब मैंने जिस टाइम पर ऐसा टाइम, ऐसा काल है जलधर का काल, जलधर माने बादलों का समय माने काल, ठीक है, ऐसा है वर्षा काल। और वर्षा काल कैसा, <clears throat> उसी वर्षा काल की तरह क्या है, आश्रम भी है, क्योंकि आश्रम में, आश्रम में क्या है, वन है, वन यानी कि जंगल है। तो वन माने याद रखना जंगल भी होता है और वन माने जल भी होता है। तो जंगल के गहन मने गड्ढे में, गड्ढों में, अब देखिएगा यहाँ मैंने गहन का अर्थ गहराई किया, यहाँ गड्ढा किया, क्यों? क्योंकि गहन माने गड्ढा होता है, लेकिन जल में तो कोई गड्ढा हो नहीं सकता था, तो वहां गहराई अर्थ करना पड़ेगा जल के नीचे। और यहाँ क्या करेंगे हम, जंगल के गहन माने गड्ढों में, जंगल में गड्ढे हो सकते हैं तो उन गड्ढों में नहीं, गड्ढों के बीच में, क्योंकि मध्य भी लिखा है ना, गड्ढों के मध्य, मध्य का मतलब क्या है, बीच में, सुख से। अच्छा, एक और बात है कि यहाँ पर जो गड्ढे लेंगे ना, वो ऐसे गड्ढे नहीं लेंगे कि जिनमें पानी भर जाए, जो ढके हुए हों, यानी जो गुफाओं, गुफा हम प्रयोग करेंगे इसके लिए, ठीक है, गुफाओं के लिए, माने गुफाओं के बीच में, क्योंकि ऐसे गड्ढे जिनमें पानी भर जाए ऐसे नहीं लेने हैं। अभी तो ऐसे गड्ढे लेने हैं जो कि जिनके ऊपर आवरण हो, ढके हुए हो। तो ऐसे वन माने जंगल के गहन माने गड्ढे, गड्ढे यानी गुफाएं, उन गुफाओं के मध्य में बीच में सुख से, सुख से, सुप्त माने सोए हैं, हरि यानी सिंह, जहां ऐसा क्या है, ऐसा है जाबाली का आश्रम। आश्रम है, आश्रम में जंगल है, जंगल में गुफाएं हैं, गुफाओं में <clears throat> थोड़ा गड्ढे हैं, और वही क्या है, उन्हीं के मध्य में सुख से, सुख, सुख से सुप्त माने सोए हैं। कौन सोए हैं? सिंह। सुख से सोए हैं सिंह जहां पर, हरि माने सिंह जहां पर। समझ में आया कि नहीं? <clears throat> क्योंकि कहा गया है कि जो है माने सिंह आषाढ़ और श्रावण मास में माने वर्षा काल में सोते हैं और अगले महीने में जो है अपना थोड़ा बहुत हिलते डुलते हैं और उसके बाद जो है अगले महीने में उठ जाते हैं। ठीक है, तो समझ आ गया कि नहीं? वन माने जंगल के गहन माने गड्ढे, गहराई, गुफाएं, उनके मध्य में बीच में, ठीक है, सुख से सुप्त सोए हैं हरि सिंह जहां पर, जिस जहां ऐसा कौन हो जाएगा आश्रम। तो आश्रम में भी विशेषण घट गया, ऊपर वो भी जो है वर्षा काल में भी घट गया था, तो इसीलिए वर्षा काल की तरह क्या है, आश्रम है। अब कह रहे हैं कि हनुमंतमिव शिला सकल प्रहार संचूर्णिताक्ष अस्थि संचयम। हनुमंतम इव, हनुमंतम इव हनुमान की तरह है, <clears throat> Hanuman की तरह, इव माने की तरह, हनुमान की तरह कौन है? आश्रम। ये जो आश्रम है वो हनुमान की तरह है। ठीक है, क्यों भाई? तो देख लेते हैं हनुमान ने क्या किया था और आश्रम में क्या है। तो देखो, हनुमान ने शिला कहते हैं पत्थर, पत्थर के शकल, सकल मतलब होता है टुकड़े, पत्थर के टुकड़ों के प्रहार से, प्रहार से मतलब टुकड़ों के प्रहार माने मार से संचूर्णित कर दिया था, माने चूर्ण बना दिया। बना दिया। किसको? अक्ष। अक्ष क्या था? अक्ष नाम का जो है रावण का पुत्र था। अक्ष क्या था? एक नाम था। किसके? रावण पुत्र का। रावण के पुत्र का एक नाम था अक्ष। अक्ष नाम का एक पुत्र था। तो हनुमान ने शिला यानी पत्थर के, शकल यानी टुकड़ों के प्रहार से माने मार मार के, मार से संचूर्णित माने चूर्ण बना दिया है। अक्ष नाम का जो रावण का पुत्र है उसके अस्थि संचय को, अस्थि संचय माने हड्डियों के समूह को, संचय यानी समूह को। तो अब यहाँ पर देखो, शिला के शकल मने पत्थर के टुकड़ों के प्रहार माने मार से संचूर्णित चूर्ण बना दिया है अक्ष नाम के रावण के पुत्र के अस्थि मने हड्डियों के संचय यानी समूह को, जिसने, ऐसे कौन है? ऐसे हैं हनुमान। ठीक है, ऐसे भगवान हनुमान है। उन्होंने शिला शकल मने पत्थर के टुकड़ों के प्रहार मने मार से संचूर्णित चूर्ण बना दिया था। अक्ष नाम के पुत्र जो रावण का था उसके अस्थि संचय मने हड्डियों के समूह को चूर्ण कर दिया था हनुमान जी ने। <clears throat> ठीक है, क्योंकि जो भगवान माने हनुमान जी ने क्या किया था, पहले लंका जलाई और लंका जला करके जितने भी जो वहाँ पर भवन थे उन भवनों का भी खूब अच्छे से तोड़फोड़ मचाई, उनमें भी उनका भी विनाश किया। ठीक है, तो बात समझ में आई कि नहीं? तो वहीं पर जो है माने राक्षसों के साथ में हनुमान जी की लड़ाई होती है और वहाँ पर रावण का पुत्र पहुँचता है, ये अक्ष नाम का रावण का पुत्र, और उसको हनुमान जी अच्छे से जो है पत्थर के टुकड़ों से मार करके चूर्ण बना देते हैं। ठीक है, तो यही बात जो है यहाँ इन्होंने संकेतित की है। अब विभिन्न प्रकार की कथाएँ हैं, विभिन्न कथाओं के भेद हैं कल्प भेद से, या किसी भी मने, तो अगर आपने किसी भिन्न रूप में अक्षय या अक्षय कुमार की कथा अगर पढ़ी है, सुनी है, तो उस तरीके से घटा सकते हैं। चलिए <clears throat> यहाँ पर आश्रम में भी ये विशेषण घट जाएगा।
समझ आया कि नहीं? शिला के सकल पत्थर के टुकड़ों के प्रहार मार से संचूर्णित कर दिया। अक्ष माने रावण नाम, रावण का जो पुत्र था अक्ष नाम का, उसके अस्थि संचय हस्तियों के समूह को जिसने ऐसे भगवान हनुमान और उनकी तरह आश्रम भी है, क्योंकि आश्रम ने क्या कर दिया भाई, देखते हैं। आश्रम ने जो आश्रम में क्या होता है, तो कहते हैं आश्रम में जो शिला है पत्थर के सकल मने टुकड़े, उनके प्रहार से, माने उनके वही मार से, पत्थरों के प्रहार का मतलब होगा माने गिराने से। अब पत्थरों को क्या करते हैं, गिराते हैं ना, माने तेल निकालने के लिए, वही यहाँ पर बता रहे हैं। शिला माने पत्थर, पत्थर के सकल माने होता है टुकड़े, टुकड़ों के प्रहार से, के प्रहार से, प्रहार माने वही मार से ही, मार से संचूर्णित, संचूर्णित मतलब पीसा जा रहा है, पीसे गए हैं। क्यों पीसे गए हैं? तेल निकालने के लिए। तेल निकालने के लिए क्या किए जा रहे हैं? पीसे गए हैं। ठीक है, पत्थर के जो टुकड़े हैं उन टुकड़ों की <clears throat> मार से संचूर्णित माने पीसे गए। क्या पीसे गए हैं? अक्ष के। अब अक्ष यहाँ पर जो है बहेड़ा, बहेड़ा होता है, त्रिफला होती है ना, त्रिफला, आंवला, हर, बहेड़ा या बहेरा जो भी बोलते हैं, तो ये जो है अक्ष यानी कि बहेड़ा, तो उसके बहेड़े का जो उसमें क्या रहता है ना, इधर गूदा रहता है, मतलब चारों तरफ, उसमें चारों तरफ गूदा रहता है और अंदर उसके जो है क्या रहता है, गुठली रहती है। तो बहेड़े के जो अस्थि संचय है, ठीक है, <clears throat> तो उसका अस्थि संचय यानी उसका जो अंदर, अंदर का हिस्सा, अंदर का हिस्सा गुठली, और उस गुठली के अंदर क्या रहता है एक, माने उसके अंदर भी आ, एक जो है दाना रहता है मूंगफली इत्यादि जैसा, तो वही जो है गुठली इत्यादि क्या किया जा रहा है, फोड़ करके, और उसके भी अंदर का हिस्सा जो है वो माने पी, पीस दिया जा रहा है ताकि उससे तेल निकल आए। वही बता रहे हैं कि जहाँ पर, तो ऐसा कौन है, ऐसा आश्रम है कि शिला माने पत्थर के, सकल माने टुकड़ों के प्रहार से, मार से संचूर्णित माने उसको जो है पीस दिया जा रहा है। क्यों? तेल निकालने के लिए पीस दिया जा रहा है। किसको? अक्ष यानी बहेड़ी के, अस्थि संचय यानी अंदर का जो हिस्सा है, अस्थि माने हड्डी है तो हड्डी थोड़े होगी यहाँ, तो अस्थि माने हड्डी की तरह जो है मजबूत, जो संचय माने पूरा जो समूह, जो पूरा हड्डी की तरह मजबूत अंदर का हिस्सा गुठली, तो वो जो है पीसा जा रहा है बहेड़े का अस्थि संचय, अंदर का हिस्सा गुठली इत्यादि जहाँ पर पीसा जा रहा है, जहाँ ऐसा क्या है, ऐसा आश्रम है जाबाली का। समझ में आ गया कि नहीं? शिला के सकल के प्रहार से माने पत्थर के टुकड़ों के प्रहार से संचूर्णित पीसे गए अक्ष माने बहेड़े के अस्थि संचय, अंदर का हिस्सा गुठली इत्यादि है, जहां पर ऐसा क्या है, आश्रम। आप कह रहे हैं कि खांडव विनाशोद्यतार्जुनमेव प्रारब्धाग्नि कार्यम। जो खांडव वन था ना, खांडव नाम का एक जंगल था। क्या था? खांडव नाम का जंगल था। तो वो उस जंगल माने वन था, खांडव नाम का वन था, जंगल था। उस जंगल के विनाश के लिए, जंगल के विनाश के लिए उद्यत, उद्यत का मतलब तत्पर। अब जंगल का विनाश क्या होगा? जलाना। तो जलाने के लिए उद्यत माने तत्पर, तत्पर मतलब होता है लगे हुए। जैसे अर्जुन थे, उन अर्जुन की तरह, उन अर्जुन की तरह क्या है, यह आश्रम है। <clears throat> क्योंकि अर्जुन ने खांडव उनको वो जलाना चाहते थे, तो उन्होंने क्या किया, आग लगा दी वहां। अरे खांडव उनको क्या करना चाहते थे, भस्म करना चाहते थे ना, तो उन्होंने क्या कर दिया, वहां आग लगा दी। वही बता रहे हैं कि खांडव नाम का जो जंगल वन था उसके विनाश माने विनाश के लिए, जलाने के लिए, भस्म करने के लिए उद्यत माने तत्पर जो अर्जुन थे, वो अर्जुन ने क्या किया, जंगल में आग लगा दी, जंगल जल गया। तो उसी की तरह वही बता रहे हैं अर्जुन की तरह, जैसे अर्जुन ने क्या किया, प्रारब्ध अग्नि कार्यम, अग्नि कार्य को क्या कर दिया, प्रारंभ कर दिया। अग्नि कार्य का मतलब क्या होता है, एक माने जला देना। अग्नि कार्य का मतलब क्या है, जला देना, ठीक है।
प्रारंभ कर दिया, शुरू कर दिया। अग्नि कार्य मन जला देना, जलाना। जिसने, तो अर्जुन ने क्या कर दिया? प्रारब्ध माने शुरू कर दिया। समझ में आया कि नहीं? प्रारब्ध माने शुरू कर दिया। क्या शुरू कर दिया? जलाना शुरू कर दिया। ठीक है, <clears throat> अर्जुन ने प्रारब्ध माने शुरू कर दिया, अग्नि कार्य यानी कि जलाना, जंगल को जलाना जो है अर्जुन ने क्या कर दिया? शुरू कर दिया। यानी कि आग को माने बन्ही को तृप्त करना, बन्ही लगा दी, वहां आग लगा दी और आग का पेट भरने लगे। खांडव वन का विनाश करने के लिए अर्जुन ने वहां पर आग लगा दी। यही तात्पर्य है। प्रारब्ध ने शुरू कर दिया अग्नि कार्य यानी जंगल को जलाना जिसने, ऐसे कौन हो गए? अर्जुन। उन्हीं की तरह आश्रम भी है, क्योंकि आश्रम में भी प्रारब्ध अग्नि कार्य, आश्रम में भी जो है अग्नि कार्य चलता रहता है। अग्नि कार्य माने हवन, प्रारब्ध माने आश्रम में भी शुरू है, प्रारंभ हो चुका है अग्नि कार्य माने हवन। जहां ऐसा कौन है? ऐसा आश्रम है, क्योंकि आश्रम में भी तो हवन चलता रहता है ना। प्रारब्ध होने शुरू हो गया है, अग्नि कार्य माने हवन, जहां पर आश्रम में ऐसा आश्रम है। इन्होंने अग्नि कार्य यानी जला देना, अग्नि का काम क्या है? जलाना। तो प्रारब्ध होने शुरू कर दिया, अर्जुन ने आग लगा दी, जलना शुरू, जंगल का विनाश शुरू, खांडव वन का। और आश्रम में क्या है? अग्नि कार्य यानी हवन। अर्थ निकलेगा ना, थोड़ा अर्थ भिन्न हो जाएगा। प्रारब्ध होने शुरू हो गया अग्नि कार्य हवन जहां पर, ऐसा है आश्रम। और कैसा है? तो कहते हैं कि सुरभि विलेपन धर्मपि सतताविर्भूत हव्य धूम गंधम। अच्छा, कहते हैं कि सुरभि विलेपन धर्मपि, सुरभि किसे कहते हैं? सुरभि कहते हैं सुगंधित को। सुगंधित, विलेपन मतलब होता है लेप, लेप होता है, लेप आप लोग समझते हैं ना, जो शरीर इत्यादि में लगाते हैं तो जिससे शरीर सुगंधित हो जाता है। तो सुरभि यानी सुगंधित विलेपन माने लेप, जो चंदन इत्यादि का लेप है, उस लेप को धर्म, धर्म माने धारण करने वाला, सुगंधित लेप को धर्म माने धारण करने वाला। और अपि, अपि माने होता है होने पर भी अथवा केवल भी, तो धारण करने वाला होने पर भी, ठीक है। <clears throat> सुरभि यानी सुगंधित, विलेपन माने लेप को, धर्म माने धारण करने वाला, अपि माने होने पर भी, होता तो केवल भी है लेकिन यहाँ लगाएंगे होने पर भी, ठीक है। सतत माने लगातार, आविर्भूत लगातार, आविर्भूत माने प्रकट हो रहा है। क्या प्रकट हो रहा है? तो कह रहे हैं कि हव्य धूम गंधम, और कहीं कहीं पर है केवल धूम गंधम, कहीं कहीं पर हव्य धूम गंधम, तो उसका एक ही अर्थ है, उसमें कोई अर्थ में विशेष प्रकार का भेद नहीं है, ठीक है। तो हव्य का जो धूम है, हव्य मतलब जिस हवन सामग्री का जो धूम है, धुआं है, हव्य माने होता है हवन सामग्री, हवन सामग्री का धूम मतलब होता है धुआं। हम हवन सामग्री का जो धुआं, उस धुएं का <clears throat> उस धुएं का धुएं का गंध, गंध है जहां, ऐसा है आश्रम, ठीक है। अब, अब यहीं पर क्या हो जाएगा, विरोध हो जाएगा। अब आप समझ सकते हैं कि अगर कोई भी चीज ऐसी हो जिसमें सुगंधित लेप का लेप अगर धारण किया हुआ है, कोई भी व्यक्ति सुगंधित कोई चंदन इत्यादि का लेप लगाया है, तो उसको गंध वहां किसकी निकलेगी? सुगंधित लेप की, चंदन इत्यादि की गंध जो है रहेगी ना वहां पर, या फिर धुएं की गंध आने लगेगी उससे। जो हवन सामग्री का धुआं है उस धुएं की गंध आ सकती है क्या? माने अगर कोई सुगंधित लेप लगाया है, समझिएगा इस बात को, अगर कोई सुगंधित लेप लगाया है तो वहां धुएं की गंध आ सकती है क्या?
धुएं की गंध तो नहीं ना सकती है। <clears throat> लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ धुएं की गंध आ रही है। वही बता रहे हैं कि आश्रम जो है, आश्रम जो है सुरभि यानी सुगंधित विलेपन मने लेप, धर्म मने धारण करने वाला, अपि मने होने पर भी सतत मने लगातार आविर्भूत मने प्रकट हो रही है। क्या कि हव्य मने हवन सामग्री के धुएं की गंध जहां पर, बताओ ऐसा हो सकता है आश्रम में लगातार धुएं की गंध प्रकट हो रही है और सुगंधित लेप धारण किए हुए, ऐसा नहीं हो सकता। विरोध है। क्या है यहाँ पर? विरोध है। तो हम क्या करेंगे, अर्थ बदल देंगे। तो ये विरोध समझ आया कि नहीं आया कि सुगंधित लेप को धारण करने वाला है तो सुगंधित लेप की गंध, चंदनादि की गंध आएगी वहां पर, वहां पर <clears throat> उस आश्रम में। लेकिन आ क्या रही है, हव्य मने हवन सामग्री के धूम मने धुएं की गंध सतत लगातार आविर्भूत मने प्रकट हो रहा है, लगातार वहां धुएं की जो है गंध जो है प्रकट हो रही है, धुएं की गंध आ रही है। समझ में आया कि नहीं? तो कहते हैं कि ठीक है, ये बात अगर ऐसा कहोगे तो विरोध होगा। क्या होगा? विरोध होगा, क्योंकि सुगंधित लेप से सुगंधित गंध आएगी, धुएं की गंध नहीं आएगी। चंदनादि का लेप होगा तो चंदनादि की गंध आएगी, धूम की गंध नहीं आएगी। तो विरोध हुआ। अब विरोध का परिहार कैसे करेंगे? तो देखो भाई, सुरभि विलेपन धर्म अपि, यानी सुरभि, सुरभि का मतलब होता है गाय, सुरभि कहते हैं गाय को। तो गाय का जो, गाय का जो विलेपन होता है, विलेपन कहते हैं गोबर, क्योंकि गोबर से लीपा जाता है ना जमीन को, लीप, लीप देते हैं ना जमीन में, गोबर का लेपन किया जाता है, तो सुरभि कहते हैं गाय को। <clears throat> और गाय का जो विलेपन माने गोबर है, उस गोबर, गोबर बाली, ऐसी गोबर बाली, धर मतलब होता है धरा, गोबर वाली धरा माने भूमि, भूमि, भूमि है जहां, ऐसा क्या है, ऐसा आश्रम है। ठीक है, ये समझ आया कि नहीं? ऐसा कौन है? ऐसा आश्रम है। और, और सतत माने लगातार, वही पूर्ववत अर्थ जो यहां देखे थे ना, सतत माने लगातार, आविर्भूत माने प्रकट हो रहा है, हव्य माने हवन सामग्री का, धूम माने धुएं का, गंध माने गंध जहां पर <clears throat> लगातार प्रकट हो रहा है गंध जहां पर, तो ऐसा आश्रम है। अब कोई विरोध नहीं है। क्यों? क्योंकि आश्रम की जो धरा है, भूमि है, वो भूमि को क्या किया गया है? सुरभि मने गाय के विलेपन मने गोबर से लेपन किया गया है, लीपा गया है उसको। सुरभि मने गाय के विलेपन मने गोबर से लीपा गया है, धरा मने भूमि को, तो इसलिए गोबर वाली धरा मने भूमि है जहां पर, और ऐसा होने पर भी, अपि माने होने पर भी लगातार सतत लगातार आविर्भूत मने प्रकट हो रहा है, हव्य मने हवन सामग्री के धूम धुएं का गंध जहां पर आश्रम में। तो अब कोई विरोध नहीं है, क्योंकि गाय के गोबर से लीपा गया है और वहाँ पर जो है हवन चल रहे हैं, इसलिए उनका धुआँ, उसकी गंध लगातार आश्रम में भरी हुई है। वो गाय के गोबर से ज़मीन लिपी गई है, कोई विरोध है? कोई विरोध नहीं है यहाँ पर। तो इसको क्या कहते हैं? विरोध का परिहार। तो विरोध का जब परिहार हो जाता है तो विरोधाभास अलंकार हो जाता है। ठीक है, विरोधाभास अलंकार हो जाता है यहाँ पर। समझ में आ गया कि नहीं? <clears throat> अब कहते हैं मातंग कुलाध्यासितमपि पवित्रम। जो ये जो है आश्रम क्या है? मातंग कुल से आश्रित होने पर भी पवित्र, अध्यासित होने पर भी पवित्र है। मातंग कहते हैं चांडाल, चांडालों का कुल, कुल मतलब होता है समूह। तो बताओ जब चांडालों का समूह, नीचों का समूह, अंत्य अथवा माने शूद्रादि वर्ण में उत्पन्न लोगों का समूह, उस समूह से अध्यासित मतलब होता है आश्रित यानी कि युक्त अथवा भरा हुआ। समझ आया कि नहीं? मातंग यानी चांडालों का कुल माने समूह, उससे अध्यासित यानी युक्त भरा हुआ, अपि माने होने पर भी क्या है? पवित्र है, पवित्र है। कौन? आश्रम। विरोध है कि नहीं है? अगर कोई चांडाल कुल से युक्त होगा, भरा हुआ होगा, कोई जगह, कोई आश्रम, कोई स्थान, तो वो पवित्र हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो विरोध हुआ। क्या हुआ? विरोध हुआ। और हम अर्थ बदल देंगे, हम मातंग कुलाध्यासितम का अर्थ करेंगे। मातंग कहते हैं हाथी को, मातंग माने होता है हाथी। हाथी के कुल, कुल माने होता है समूह, हाथी के समूह से अध्यासित माने युक्त, भरा हुआ, युक्त समूह से युक्त माने भरा हुआ, और अपि माने होने पर भी, होने पर भी क्या है? पवित्रम, पवित्र है। इधर से घटाएँगे तो विरोध होगा, इधर से घटाएँगे तो विरोध नहीं रहेगा, विरोध का परिहार हो जाएगा। और विरोध का परिहार हो जाएगा तो विरोध दिखता सा है, है नहीं, तो उसको हम आभास बोलते हैं। विरोध का ये आभास हो जाएगा। समझ में आ गया कि नहीं? <clears throat> चांडालों के समूह से युक्त होने पर भी जो पवित्र है, यानी कि हाथियों के समूह से युक्त होने पर भी जो पवित्र है। अब यहाँ मातंग का अर्थ चांडाल करेंगे, विरोध होगा। मातंग का अर्थ हाथी कर देंगे तो कोई वाक्य में विरोध नहीं रह जाएगा। मातंग के दोनों अर्थ होते हैं।
अब कहते हैं उल्लसित धूमकेतु शतमपि प्रशांतोपद्रवम। देखो उल्लसित, उल्लसित मतलब है ऊपर की तरफ उठ रहे हैं, ठीक है। धूमकेतु शत, शत माने सैकड़ों धूमकेतु जो है ऊपर की तरफ उठ रहे हैं, उसके बावजूद जो है क्या है यहाँ पर प्रशांतोपद्रवम माने उपद्रव जो है प्रशांत है, जबकि ऐसा नहीं हो सकता। <clears throat> क्योंकि जब धूमकेतु, सैकड़ों धूमकेतु आते हैं तो निश्चित रूप से बहुत बड़ा कोई उपद्रव होता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो समझ लेना भाई, पहले उल्लसित, उल्लसित का मतलब क्या होता है, ऊपर की तरफ उठ रहे हैं। उत मतलब होता है ऊपर की तरफ, ऊपर की ओर। लसित मतलब होता है उठना अथवा चमकना, ऊपर की तरफ उठ रहे हैं धूमकेतु, ठीक है। धूमकेतु वो होते हैं जो उत्पात मचाने वाले ग्रह होते हैं, ठीक है। धूमकेतु किसे कहते हैं? उत्पातक, उत्पात मचाने वाले, जो विनाश करने वाले जो ग्रह होते हैं, ठीक है। तो उत्पातक जो ग्रह होते हैं धूमकेतु, जो समझ में आ गया कि नहीं, धूमकेतु गिरते हैं ना, जो उल्का पिंड इत्यादि, वो धूमकेतु की तरह प्रतीत होते हैं। समझ में आया कि नहीं? <clears throat> और आप पृथ्वी वायुमंडल में आकर के घर्षण होने, घर्षण से जलने लगते हैं, उनके पीछे एक पूंछ सी बन जाती है। तो ये उल्लसित माने ऊपर की ओर, लसित माने उठ रहे हैं जो धूमकेतु उत्पातक ग्रह, ठीक है। और वो कितने, शत माने सैकड़ों, तो सैकड़ों क्या है, धूमकेतु हैं, अपि माने भी, फिर भी, फिर भी सैकड़ों धूमकेतु उत्पातक ग्रह ऊपर की तरफ उठ रहे हैं, फिर भी प्रशांत उपद्रवम, उपद्रव यानी किसी भी प्रकार का जो विनाश है, उपद्रव यानी कि प्रजा में जो विनाश इत्यादि है वो प्रशांत माने ठंडा है, विनाश ठंडा है। समझ में आया कि नहीं? तो विनाश ठंडा है मतलब विनाश नहीं हो रहा है, कोई विघ्न, कोई किसी भी प्रकार की बाधा जो है प्रजा में नहीं है, राज्य में नहीं है। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि अगर सैकड़ों धूमकेतु उठें और फिर भी जहां पर उपद्रव न हो रहा हो, जहां किसी भी प्रकार की कोई समस्या, बाधा, विनाश न हो रहा हो, सब कुछ शांत हो, प्रशांत हो, ऐसा कैसे हो सकता है? विरोध है कि नहीं है? विरोध है। अर्थ बदल देंगे तो नहीं होगा। <clears throat> अर्थ कर देंगे उत माने वही ऊपर की तरफ, लसित यानी कि उठ रहे हैं। कौन उठ रहे हैं? धूमकेतु। अब धूमकेतु माने हो जाएगा आग, अग्नि।
शतम मने सैकड़ों, सैकड़ों जो है अग्नि क्या है, ऊपर की ओर उठ रहे हैं, सैकड़ों अग्नि जो है ऊपर की तरफ उठ रहे हैं। और वपी मने फिर भी जहां पर उपद्रव यानी विनाश प्रशांत है, ठंडा है, यानी विनाश नहीं हो रहा है, ऐसा आश्रम है। अब कोई विरोध रहा? कोई विरोध नहीं रहा। जब सैकड़ों धूमकेतु उत्पातक ग्रह आते हैं तब निश्चित रूप से उपद्रव होता है, तो ऐसा अर्थ करेंगे तो विरोध होगा, और धूमकेतु का अर्थ आग कर देंगे, अग्नि कर देंगे तो कोई विरोध नहीं, क्योंकि आश्रम में हर जगह सैकड़ों जगह हवन हो रहा है, आग ऊपर की तरफ आग की ज्वालाएं उठ रही हैं, तो उल्लसित माने ऊपर की तरफ लसित उठ रही हैं, धूम माने चमक रही हैं जो है धूमकेतु यानी अग्नि, सत माने सैकड़ों अग्नियां चमक रही हैं वहां पर। समझ में आया कि नहीं? अब धूमकेतु माने आग अग्नि कैसे होता है? क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा होगा पर्वतो बन्हीमान धूमात। तो यहाँ पर जो है पर्वत पर हमने क्या देखा? पर्वत पर हमने धुआं देखा, तो हम धुएं को देख करके पर्वत पर बन्ही का क्या कर लेते हैं, अनुमान लगा लेते हैं। तो बन्ही को सिद्ध करते हैं तो बन्ही साध्य कहलाती है, पर्वत पर सिद्ध करते हैं पर्वत पक्ष कहलाता है, और धूम जो है वो उसका क्या कहलाता है, हेतु कहलाता है, हेतु कहलाता है, लिंग कहलाता है। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, ज्ञापक। ज्ञापक, ज्ञापक मतलब होता है ज्ञान कराने वाला। धूम क्या है, हेतु है, लिंग है, किसका, बन्ही का। बन्ही को सिद्ध करा रहा है, कहाँ पर, पर्वत पर। हमने पर्वत दीवार के पीछे धुआं देखा तो हम समझ जाते हैं कि आग लगी होगी, अन्यथा बिना आग के धुआं माने कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर जो जो धुआं होता है ना, धुआं वो बन्ही माने आग का, आग का जो है वो क्या होता है, लिंग होता है, चिन्ह होता है, हेतु होता है, ज्ञापक होता है। और धूम केतु का अर्थ होता है धूम है केतु, केतु माने चिन्ह जिसका, समझ आया कि नहीं? धूम माने धुआं है, केतु माने चिन्ह, ज्ञापक जिसका, ऐसी कौन है, ऐसी आग होती है, आग माने बन्ही। धुआं है केतु ज्ञापक जिसका, धुआं अगर है तो आग होगी, तो धुआं बता रहा है कि नहीं आग को, धुआं आग को बता देता है, धुआं आग का ज्ञापक है, केतु है, चिन्ह है। समझ में आया कि नहीं? <clears throat> तो धूम केतु किसे कहते हैं, आग। धुआं है केतु चिन्ह ज्ञापक जिसका, इसलिए धूम केतु यानी आग, अग्नि। और वो सैकड़ों अग्नियां आश्रम में उल्लसित हो रही हैं, वो तो मैंने ऊपर की तरफ लसित उठ रही हैं, चमक रही हैं, फिर भी आश्रम में कोई उपद्रव नहीं है, आश्रम प्रशांत है। समझ में आया कि नहीं? प्रशांत उपद्रवम, ठंडा है, यानी कहीं कोई जो है आ, किसी प्रकार की बाधा से रहित है। समझ में आया कि नहीं? तो इसलिए यहाँ पर अब विरोध रहा नहीं रहा, तो विरोध का क्या हो गया, आभास हो गया, विरोधाभास।
समझ में आया कि नहीं? अगर हम धूमकेतु करेंगे, सैकड़ों धूमकेतु उपद्रव ग्रह, तो अब तो फिर दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि वो आते हैं तब तो उपद्रव होता ही है। लेकिन जब धूमकेतु कह देंगे आग है, तो सैकड़ों आगे आश्रम में जो है हवन हो रहे हैं, सैकड़ों जगह आग की ज्वालाएं उठ रही हैं, कोई उपद्रव नहीं हो रहा है, तो कोई विरोध नहीं है। समझ में आ गया कि नहीं? अब कह रहे हैं कि परिपूर्ण द्विजपति मंडल सनाथम सदा सन्निहित तरु गहनांधकारम। देख लेते हैं भाई, देख लेते हैं इसको भी। परिपूर्ण द्विजपति मंडल सनाथमपि, कहते हैं कि परिपूर्ण, परिपूर्ण मतलब होता है पूरी तरह से पूरे, पूरे। द्विजपति मंडल, द्विजपति कहते हैं चंद्रमा को, तो चंद्रमा का जो मंडल है, चंद्रमा का जो मंडल है, चंद्रमा मंडल, मंडल मतलब होता है गोल, तो चूंकि चंद्रमा गोलाकार है तो चंद्रमा का मंडल ऐसा कह दिया, चंद्रमंडल कहते हैं, सूर्य मंडल कहते हैं। तो चंद्रमा का जो मंडल है उस मंडल से सनाथ यानी युक्त, अपि मने होने से भी, होने पर भी, <clears throat> तो पूरे चंद्रमा के मंडल से युक्त होने पर भी सदा मने हमेशा सन्निहित रहता है, सन्निहित माने पास में ही रहता है। तरु गहनांधकारम, तरु यानी कि, तरु यानी वृक्ष, तरु यानी कि वृक्षों के गहन, गहन माने माने गहनता, सघनता में, जो वृक्षों की सघनता है, वृक्षों का मतलब वहां खालीपन नहीं है, जो वृक्षों की सघनता है उस सघनता में अंधकार, अंधकार जहां। अब बताओ यहां विरोध स्पष्ट है कि नहीं कि अगर कहीं पर पूरा चंद्रमा चमक रहा होगा तो वहां पर अंधकार रह सकता है क्या? वहां कभी भी अंधकार रह सकता है क्या? भाई ठीक है, आश्रम है, जंगल है, वृक्ष है, लेकिन अगर उन्हीं वृक्षों में ही चंद्रमा आकर के चमकने लगे तो अंधकार रहेगा? नहीं रहेगा। वही बता रहे हैं कि जहां माने जिस आश्रम में <clears throat> सदा माने हमेशा सन्निहित माने पास में रहता है, पास में रहता है। क्या पास में रहता है? तरु। तरु यानी कि वृक्षों की जो गहनता है, सघनता है, माने इतना ज्यादा जो है पास पास में वृक्ष हैं कि उनमें चंद्रमा की रोशनी नीचे आ ही नहीं पाती है, तो पूरी तरह से वहां अंधकार छाया रहता है। तो तरु माने वृक्षों की गहन माने सघनता, इतना ज्यादा जो है गहन है वो, माने इतना ज्यादा पास पास में है पूरी तरह से वृक्ष कि उन सघनता में, गहनता में अंधकार जो है वो वहां पर पूरी तरह से भरा ही रहता है। सन्निहित माने पास में ही रहता है, कभी दूर जाता ही नहीं अंधकार। सन्निहित माने पास में रहता है, सदा माने हमेशा अंधकार। कहाँ? तरु गहनों में, तरु यानी वृक्षों के गहन माने सघनता में, जहाँ अंधकार पूरी तरह से भरा रहता है, पास में ही रहता है, कहीं कभी दूर जाता ही नहीं, क्योंकि वहां तक कभी प्रकाश की किरणें नहीं पहुंचती। लेकिन ये क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि वो भैया जो आश्रम जंगल पूरा है ना, उसमें चंद्रमा आया हुआ है। बताओ, ऊपर चंद्रमा रहेगा तो किरणें नहीं पहुंचेंगी, वहीं अगर वृक्षों में घुस जाएगा चंद्रमा तो किरणें पहुंचेंगी कि नहीं पहुंचेंगी? किरणें पहुंचेंगी वहां पर। तो वही बता रहे हैं कि परिपूर्ण मतलब पूरी तरह से जो द्विजपति यानी चंद्रमा का जो मंडल है उससे सनाथ मने युक्त होने पर भी, उससे युक्त हो गया, मतलब आश्रम में ही चंद्रमा आ गया, जंगल में ही चंद्रमा आ गया। अब बताओ, अब तो पूरी तरह से वहां पर चंद्रमा किरणें पहुंचेंगी, दूर था तो नहीं पहुंच रही थी, किनारे आ गया तो पहुंचेंगी कि नहीं पहुंचेंगी? अब पहुंचेंगी तो पूरी तरह से अंधकार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए? नहीं हट रहा है तो इसका मतलब विरोध है, वही बता रहे हैं। <clears throat> परिपूर्ण मने पूरी तरह से द्विजपति चंद्रमा के मंडल से सनात्मन युक्त अपि मने होने पर भी जो जंगल, जो आश्रम जो है जहां पर सदा पूरी तरह सन्निहित मने पास में रहता है, तरु यानी कि ताराओं माने तरु यानी वृक्षों के जो है गहन यानी सघनता, जो गहन यानी सघनता में अंधकार जहाँ पर पास में ही रहता है, वृक्ष एकदम भरे भरे हैं, एकदम चिपके हुए से वृक्षों में जो है किरणें पार ही नहीं हो पा रही हैं। और ये कह रहे हैं कि नहीं, पूरी तरह चंद्रमा आ चुका है वहीं पर, परिपूर्ण माने पूरी तरह से द्विजपति चंद्रमा का मंडल उससे सनाथ माने युक्त होने पर भी जो है वहां पर इतना अंधकार है। विरोध है कि नहीं है? तो बताओ, अंधकार है हमेशा सदा मने पास में रहता है, तरु गहन मने वृक्षों की सघनता में जहां पर अंधकार जहां पास में रहता है, पूरे चंद्रमा का मंडल से युक्त होने पर भी, तो क्या है? विरोध है। इस विरोध का परिहार कैसे करेंगे? तो देखो <clears throat> कहते हैं कि ऐसा आपने जो ना चंद्रमा का मंडल जो है युक्त है, ये अर्थ नहीं करेंगे। ये अर्थ करते हैं तो विरोध होता है, हम अर्थ बदल देंगे। क्या अर्थ करेंगे? परिपूर्ण द्विजपति मंडल सनाथमपि, यानी कि वो जो आश्रम है, वो जो जंगल है, वहां पर परिपूर्ण माने भरा हुआ है, परिपूर्ण माने पूरे द्विजपतियों, द्विजपति यानी अब अर्थ बदल देंगे, परिपूर्ण का मतलब होगा ज्ञान से पूर्ण, ज्ञान से भरे हुए, ज्ञान से भरे हुए द्विजपति यानी कि ब्राह्मण, ज्ञान से भरे हुए द्विजपति, द्विज माने ब्राह्मण, ब्राह्मणों के भी पति यानी श्रेष्ठ ब्राह्मण, परिपूर्ण मतलब ज्ञान से भरे हुए श्रेष्ठ ब्राह्मणों के मंडल यानी समूह से, श्रेष्ठ ब्राह्मणों के समूह से सनाथ यानी युक्त। तो वो जो आश्रम है, वो आश्रम में द्विज मने ब्राह्मण और पति बने ब्राह्मणों के भी जो पति स्वामी यानी श्रेष्ठ ब्राह्मण, उनका जो मंडल, उनका समूह, उस समूह से सनाथ यानी युक्त है। कैसे वो द्विजपति हैं, वो परिपूर्ण है ज्ञान से, ब्रह्म ज्ञान से परिपूर्ण है जो द्विजपति यानी श्रेष्ठ ब्राह्मण, उत्तम ब्राह्मणों का मंडल यानी समूह, उस समूह से सनाथ यानी युक्त। समझ में आया कि नहीं? द्विज माने ब्राह्मणों के पति माने स्वामी, जो ब्राह्मणों में भी स्वामी है, पति है, श्रेष्ठ है, ऐसे श्रेष्ठ उत्तम ब्राह्मणों के मंडल माने समूह से सनाथ यानी युक्त है, अपि माने होने पर भी, युक्त होने पर भी। <clears throat> तो अब बताओ, जब ऐसे ब्राह्मणों के मंडल से युक्त है तो ये ब्राह्मण कोई चंद्रमा थोड़े ही हैं जो अंधकार दूर कर देंगे। फिर भी जो है ये ब्राह्मण रहते हैं आश्रम में, लेकिन फिर भी जो है वहाँ सदा मने हमेशा सन्निहित मने पास में रहता है, तरु मने वृक्षों के गहन मने सघनता में अंधकार आश्रम में, जहाँ आश्रम में जो है क्या रहता है, हमेशा अंधकार पास में रहता है, सन्निहित रहता है। तरु गहन माने, तरु माने वृक्षों के गहन माने सघनता के अंदर। समझ में आया कि नहीं? क्योंकि ये ब्राह्मण रहते हैं ना वहाँ परिपूर्ण माने ज्ञान से भरे हुए द्विजपति श्रेष्ठ ब्राह्मणों के मंडल समूह से सनाथ माने युक्त है आश्रम। और अपि माने फिर भी होने पर भी जो है हमेशा वहाँ क्या रहता है, हमेशा जो है माने वृक्षों की सघनता में, सघन गहन माने सघनता में, वृक्ष जो है बहुत ज़्यादा गहन है यानी सघन है, तो उनमें जो है अंधकार वहाँ पर पास में हमेशा सन्निहित रहता है, पास रहता है, तो कोई दिक्कत अब नहीं है। समझ में आया कि नहीं? ये अर्थ करेंगे क्योंकि श्रेष्ठ ब्राह्मण जो है ना वो चंद्रमा थोड़े ही है जो अंधकार दूर कर देंगे। तो अब कोई विरोध रहा इन दोनों बातों में? कोई विरोध नहीं है। ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, ये एक साथ में नहीं हो सकता था कि चंद्रमा का मंडल भी रहे अंधकार भी रहे। तो अब ब्राह्मण भी रहे अंधकार भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो गया, यहाँ पर विरोध का परिहार हो गया, तो विरोधाभास हो गया। समझ में आया कि नहीं? अतिरमणीयम अपरम वो ब्रह्मलोकम, कहते हैं कि वो आश्रम कैसा है, अतिरमणीयम अत्यंत रमणीय है, रमणीय यानी मनोहर है, सुंदर है, मनोहर है, मन को हरण करने वाला है। अपरम इव ब्रह्मलोकम, वो क्या है, मानो दूसरा ब्रह्मलोक है। इव माने मानो, अपरम माने दूसरा ब्रह्मलोक है। क्या है? <clears throat> दूसरा जो है ब्रह्मलोक है, ब्रह्मलोक है, ब्रह्मा जी का जो है ब्रह्मा जी का स्थान है। दूसरा ब्रह्मा जी का स्थान है आश्रमम अपश्यम। ऐसा क्या है? ऐसा जो है आश्रम। किसका आश्रम? जाबाली का। उस आश्रम को अपश्यम माने देखा, अपश्यम माने देखा। किसने देखा? मैंने देखा। किसने? मैंने। वैशंपायन नाम के तोते ने देखा। ठीक है, अब यहाँ जो है ना, अब आपको यत्र च मलिनता हविर्धूमेषु न चरितेषु मुखरागः शुकेषु न कोपेषु तीक्ष्णता कुशाग्रेषु न स्वभावेषु चंचलता कदलीदलेषु न मनस्सु, ये जो है ना इसी प्रकार से यत्र यत्र करके ये उसमें भी आया है, nalachampu में भी आया है, तो समस्याएं हो जाएंगी यहाँ पर। और अगर पूछ लेगा तो फिर ये पंक्ति उठा करके दे देगा किधर से आ रही है, तो यत्र यत्र करके वहाँ पर भी आया है परिसंख्या इत्यादि के रूप में, अलंकार के रूप में यहाँ भी है। और भिन्न भिन्न अर्थ भी हैं, श्लेष भी है, श्लेषानुप्राणित है, तो इसीलिए क्या होगा, इनको ना अच्छे से पढ़ना चाहिए, यहाँ पर समझ में तभी आएगा। ठीक है, और तोते की जो उक्तियाँ हैं तो वो उक्तियाँ भी ध्यान में रखनी चाहिए। यहाँ पर अभी कुछ तोता जो है उक्तियों को कहेगा, आश्रम का वर्णन है, फिर जाबालिका है, और फिर तोता कुछ उक्तियों को कहेगा, तो वो उक्तियाँ देखनी पड़ेंगी। उसके बाद संध्या है, रात्रि है, समाप्त ही हो जाएगा धीरे धीरे। ठीक है, तो हम लोग अगले पाठ में मिलेंगे। सर्वेभ्यो नमो नमः।